भारत संविधान से चलता है और संविधान की स्वतंत्रता है सबको कि आदमी अपने तौर तरीके से जी सकता है। आज मैं बात करूंगा, हालांकि ये बनारस से हैं और चिरई गांव एसडीएम ज्योति मौर्य के चिरई गांव के बगल से ही हैं और महिलाओं के लिए बड़ा अजीब काम करती हैं। हमारे बीच में है सीमा चौधरी जी। सीमा चौधरी से हम बात करते हैं कि आखिर क्यों हक नहीं है एक महिला को एसडीएम बने चाहे जो भी करे, वो क्या अपने मन से नहीं जी सकती। आखिर उसने मनीष दुबे को अगर रख लिया, ऐसे ही कह लीजिए रख लिया, तो कौन सा गुनाह कर लिया। पहले तो स्वागत है।
नमस्कार सर।
क्या लगता है आपको कि आ, ज्योति मौर्य और आलोक मौर्य, हालांकि आलोक मौर्य से आपकी बात भी होती है, मतलब आलोक मौर्य आपको दीदी कहते हैं, तो ऐसा तो नहीं कि आप इसलिए आलोक का सपोर्ट करती हैं?
देखिए, बिल्कुल नहीं, उनसे मेरी बात हुई, वो मुझे दीदी कह के ही संबोधित किए। मैं इसलिए नहीं उनका सपोर्ट कर रही हूँ कि वो एक पुरुष है और उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाए हैं वो बिल्कुल सही है। नहीं, इसलिए है कि कहीं ना कहीं देखो, प्यार आपको किसी भी उम्र में हो सकता है, ठीक है, लेकिन एक चीज़ है कि फिजिकल होना, जैसा कि निकल के उनका आ रहा है कि वो फिजिकल हुई हैं, ये कहीं ना कहीं गलत है। माना कि हमारा भारत सरकार, हमारा संविधान इस रिलेशनशिप को भी मान्यता देता है, लेकिन फिजिकल होना कहीं ना कहीं।
तो ज्योति मौर्य गलत कहाँ है? ज्योति मौर्य कहाँ गलत है? ज्योति मौर्य अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया। मर्द कर लेते हैं, एक बीबी नहीं पचास बीबी रखते हैं, छोड़ देते हैं, तलाक दे देते हैं, इस पे तो कोई सवालात नहीं उठाता, तो कौन सा ज्योति मौर्य गलत कर दिया?
हाँ, ये बात बहुत सोचने वाली है कि इसी समाज में चार पांच बच्चों की माँ है, वो भी भाग जाती है, लेकिन वहाँ सवाल नहीं उठता, यहाँ सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि यहाँ पद की बात है, ये एसडीएम और सफाई।
हम्म। नहीं, पद की तो चलिए, पद की बात अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ अगर देख लिया जाए तो एक बार चिल्ला रहा है कि मेरी पत्नी मनीष दुबे को रख ली, मनीष दुबे के साथ दो हज़ार सोलह में पकड़ा था, जो कि क्या होता है कि आ, दोनों एक साथ हम बिस्तर हुए थे, ऐसा बताया जा रहा है। तो क्या लगता है उसका भी मन था, उसने कर दिया, तो गुनाह कौन सा कर दिया? हम मर्द कहना नहीं चाहिए, मर्द जब दो बीवियों को लेकर आ, रखता है और एक कमरे में हम बिस्तर करता है, तो उस औरत पे क्या गुजरता होगा जो उसकी पहली वाली बीवी होती, बीवी रही होगी। तो एक चीज़ आप समझिए, बीवी कभी नहीं चाहती है कि मेरा पति मतलब वो हो। तो जब पति के अपना सब कुछ गंवा के पति को छोड़ देते कि जाओ जो तुम्हें करना है, तो पति को भी तो छोड़ देना चाहिए कि जाओ तुम भी अब कर लो।
ये सोचने वाली बात तो है, क्योंकि कल का जो उनका वायरल हुआ है, जो उनकी कन्वर्सेशन वायरल हुई, उसमें वो बार बार कह रहे हैं कि तुम मेरी पत्नी थी, हो और रहोगी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और वो बार बार कहती हैं कि मैं तुम्हारे साथ नहीं।
तो फिर वो तलाक मांगे तो काहे नहीं तलाक दे रहे हैं?
हाँ, इनको यहाँ तक तो ये इनको मैं कहूँगी कि इनको तलाक दे देना चाहिए, क्योंकि किसी को हम ज़बरदस्ती नहीं बांध के रख सकते हैं।
बार बार कह रहे हैं कि मैं पढ़ाया हूँ, सब ठीक है, आपने पढ़ाया है, सब कुछ किया है, लेकिन अब इच्छा उनकी कि मैं आपके साथ नहीं रहूंगी, तो आप छोड़ दीजिए। क्या मर्द लोग ऐसा नहीं करते हैं? मर्द लोग भी तो ऐसा करते हैं।
बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, बहुत सारे ऐसे केसेस हमारे पास आते हैं कि एक एक आदमी दो दो कई कई तो तीन तीन जो है कि महिलाओं को रखते हैं और वो साथ रह रही हैं।
कहाँ जाते हैं वो लोग, कहाँ गए थे जो कह रहे थे कि मतलब ये चीज़ है, कौन सा बुरा कर दिया आपने? कभी दिखाया है औरतों के जिस तरह से प्रताड़ित किया जाता है, औरत को मर्द मारता भी है, औरत को छोड़ भी देता है, अपने कलह से किससे अपने दर्द को बयान नहीं कर पाती है। आज एक लड़की कर दी तो आपको तकलीफ होने लगा क्या?
देखिए सर, यहाँ पे आलोक, ज्योति मौर्य और मनीष दुबे का जो ये प्रकरण है ये घर घर में पहुँच चुका है।
हम्म।
अभी उनका पारिवारिक मुद्दा नहीं है, ये जो है समाज को एक मैसेज देने वाला मुद्दा है।
हम्म।
तो इस मुद्दे पे जाहिर सी बात है तीनों को निकल के बाहर आना चाहिए और इस पे अपनी बातें रखनी चाहिए। आलोक ने भी अभी चुप्पी साध ली है, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर उनको चुप ही रहना था तो उन्होंने इस मामले को इतना दूर तक कौन फैला।
तो अब आलोक भी नहीं बोल रहे हैं, देख लीजिए। अब जिस तरह से कहना नहीं चाहिए, अब देख लीजिए वो भी कह रहे हैं, मनीष दुबे भी कह रहे हैं कि आलोक को तो पता भी नहीं है। सुन लीजिए, आलोक को पता भी नहीं है कि उस एग्जाम में कितने पेपर होते हैं, कैसे क्वालिफाई किया, ये सिर्फ आ, आ, उस लेवल के लोग समझ पाएंगे, आलोक जैसे लोग नहीं समझ पाएंगे।
ये बात सही है कि पढ़ाई खरीदा नहीं जाता है। पढ़ाई अगर मेरे जैसे इंसान को आप एसडीएम नहीं बना सकते हो, जाहिर सी बात है अगर मेरे में वो क्वालिटी होगी तभी मैं, बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं कर सकती हूँ कि आप मुझे पैसा देंगे और मैं एसडीएम बन जाऊंगी।
नहीं पैसा आपको दे दूंगा, एसडीएम बन जाएगी। हम्म।
लेकिन एक चीज़ सोचने वाली बात है, अभी जो आज का वायरल हो रहा है कि मनीष दुबे की वाइफ ने कहा कि ये हमारा पारिवारिक मुद्दा है, हम इसे आपस में निपटा लेंगे, मैं खुद इसको निपटा लूँगी। फिर वो आलोक के पास मदद क्यों मांगने गई थी? ऐसा तो नहीं था कि एक पद को सिर्फ उछालने का एक जरिया था और अब मामला उछल गया तो ये लोग अब पारिवारिक मुद्दे बोल के इसको शांत करना चाह रहे हैं।
तो क्यों, जैसे आप देखिए तमाम अब खबर आप जैसे वो आप कह रहे हैं कि आलोक गया था जैसे, लेकिन आप देख लीजिए क्यों लोग कह रहे हैं कि मैं अपने बीबी को पढ़ाऊंगा नहीं, क्यों लोग अपने पत्नियों को कोचिंग से बुला, खान सर से लेके इलाहाबाद से लेके पटना से लेके लखनऊ से लेके दिल्ली तक सभी लोग अपने अपने पति को पत्नी को बुला रहे हैं, आखिर क्यों? एक ए, एक एक की गलती से सब गलती, सभी लोग अपना।
ये बात तो सही है कि ये बहुत बड़ा एक जो है कि संदेश हमारे समाज में चला गया है, इस पे इनको चुप्पी तोड़नी ही होगी कि आखिर क्या वजह है, क्योंकि ये जो संदेश जा रहा है वो गलत है और बहुत सारे महिलाएं जिनका कैरियर प्रभावित हो रहा है।
हम्म। सीमा जी, लड़कियों का हक नहीं है, आप बताइए ना, जिस तरह से आए लड़कियों का हक नहीं है कि दो पति रखे, लड़कियों को हक नहीं है कि अपने से किसी और के साथ हम बिस्तर करें।
बिल्कुल हक है, बिल्कुल है।
लड़की आप मर्द कर सकते हैं तो लड़की क्यों नहीं कर सकती भाई?
यहाँ अभी सिर्फ महिला और पुरुष की बात रह गई है, ना ही एक एसडीएम की, ना ही एक सफाई कर्मी की बात, सिर्फ महिला।
हम्म। मैं इसीलिए तो कहा कि लड़कियों का, महिलाओं की बात मैं कर रहा हूँ।
जो पुरुष है, जो देखिए इस पर सवाल वही पुरुष ज़्यादा उठा रहे हैं जो नहीं चाहते कि महिलाएं घर से बाहर निकले, जिन्हें महिलाएं पर्दे के अंदर चाहिए वही महिला पुरुष जो है इसका विरोध कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
लेकिन इस चीज़ का देखिए हक है उनको, बिल्कुल हक है, लेकिन जहाँ तक उनका फिजिकल होने वाला चीज़ है, कहीं ना कहीं देखिए प्यार वो किसी से भी हो सकता है, किसी भी उम्र में हो सकता है, लेकिन अपनी मर्यादा खोना कहीं ना कहीं गलत है।
तो कहाँ मर्यादा खो दी? यही कर दी कि प्यार कर दी, उनके साथ चली गई, उनके साथ उनके पति देखे, यही मर्यादा खो गया। अगर वो अगर देख लेती भाई जब आलोक के साथ किसी औरत को देख लेती तब क्या होता? तब तो इतना
ये बात तो सही है कि इतना बवाल नहीं होता, तब ये कहते आदमी था ऐसा कर दिया।
अब ला आ, आ गई बात। अब आदमी था तो कुछ भी करेगा, औरत मतलब कर ली तो तकलीफ हुआ।
बात तो आ जाएगी एक आदमी
आज आज औरत सुन लीजिए, औरत भी करती है, तमाम औरतें करती हैं, लेकिन उस पर क्लेम नहीं आता, क्योंकि उनका आज देखिए अगर आज वो एसडीएम नहीं होती तो ये शायद नहीं होता। सुन लीजिए, तमाम औरत करती है और मर्द देखते रहते हैं।
बिल्कुल। हाँ, जैसा कि आज बात करके लगा कि अरे वो एक एसडीएम है, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करके सवाल आए, लोगों से बात जब किया तो पता चला ऐसा नहीं है, इंसान है वो, किसी भी पद पे उसको जीने का हक तो है।
बिल्कुल। चलिए, जिस तरह से आप लोग देख रहे हैं कि एक नहीं एक मुद्दा नहीं, हजारों मुद्दा ऐसा है कि लड़कियों के साथ छोड़ के करके छोड़ दिया जाता है, लड़कियों को हम बिस्तर करके छोड़ दिया। कहाँ आप लोग रहते हैं? उस वक्त भी जाके पूछना चाहिए लड़कियां कितना गम झेलती हैं ये कोई नहीं जानता। एक लड़की ऐसा कर दी, पूरा लग रहा है कि वर्ल्ड में इससे बड़ा कोई मुद्दा अब रह ही नहीं गया है।
ये चीज़ तो मैं कहूँगी कि देखो वो एक महिला है, जिस तरीके से रील्स के जरिए, सोशल साइट के जरिए अलग-अलग वीडियोज बना के आ, उसको बदनाम किया जा रहा है, कहीं ना कहीं उनके लिए गलत है। क्योंकि देखिए एक महिला, उनका भी मानसिक संतुलन किस लेवल पर वो सह रही होंगी, उनका परिवार, जैसा कि आपने खुद भी देखा उनके पिताजी भी बात नहीं कर रहे हैं, दरवाज़ा भी उन्होंने बंद कर रखा है। ये बहुत बड़ा उनके लिए एक, एक सदमे जैसा है। तो किसी को उतना ही प्रताड़ित करो जितना वो सह पाए। जो चीज़ें हैं कानून इसमें हस्तक्षेप करे, कानून सच्चाई लाए, हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं बता दूं, जिस तरह से मर्द का भी हक है उस तरह से क्या होता है कि औरत का भी हक है। ठीक है, लोग कहते हैं कि सात जन्म का कसम खाया जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप भी तो कसम खाते हैं, आप क्यों नहीं उसको निभा पाते?
हाँ, ये
कितने मर्द लोग निभा पाते? किसी ने कहा, हमसे कहा कि भैया सात जन्म का कसम खाया गया था कि तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम्हारे साथ जीऊंगा, तुम जैसे कहोगे वैसे करूंगा, जहां आधा तुम्हारा हक है आधा मेरा हक है, तो आखिर कैसे फैसला कर ली ज्योति, ऐसा भी आ रहा है।
ऐसा तो उनके पारिवारिक है तो वही तीनों बता सकते हैं कि सच्चाई क्या है, और उन तीनों को अब बोलना ही पड़ेगा, क्योंकि अब ये उनके घर की बात नहीं है, उनका पारिवारिक मुद्दा नहीं है, देश में एक गलत संदेश दे रहा है। इस संदेश को रोकने के लिए इनको बोलना ही पड़ेगा, और इनको नहीं बोलना था तो इस मामले को इतना उछालना ही नहीं था।
चलिए, आज हमारे बीच में थी सीमा चौधरी जी, जो कि महिलाओं के लिए हमेशा आगे आती हैं, संस्था चला के अपना हमेशा ऐसे पूर्ण महिला को उठाती रहती हैं और हमेशा पुलिस काम करे चाहे ना करे, लेकिन इनसे लोग जुड़ते हैं तो तुरंत आवाज़ उठाती हैं, आवाज़ तो बनती हैं। बड़ा अच्छा लगा। लेकिन हाँ, आप इनके सवालों से कितना सही है कमेंट करके बताइएगा। आज के लिए इतना ही, बने रहे video के साथ। मैं हूँ जितेंद्र और आप देख रहे थे JOSH Express। नमस्कार।